Question number 4, a well of diameter 3 meter is dug 14 meter deep. The earth taken out it has been spread evenly all round it in the shape of a circular ring of width 4 meter to form an embankment. Find the height of embankment. जो बांध बनाया है उसकी हमने हाइट फाइंड आउट करनी है। व्यास 3 मीटर का एक कुआं 14 मीटर गहराई तक खोदा गया है और खुदी हुई मिट्टी को कुएं के चारों ओर 4 मीटर चौड़ी पट्टी जो वलय के आकार की है उसमें फैलाया गया है। अब आप यहाँ पे एक बार फिगर देखिए किस पर,
ये हमारा इस प्रकार का फिगर होगा। यहाँ पर ये कुआं खोदा गया, देखो हम कलर कर रहे हैं इसको, पिंक कलर किया हमने, और इसमें से जो मिट्टी निकलेगी बच्चों उसको हमने वलय के रूप में फैलाना है, कुएं के चारों तरफ फैलाना है। मीन्स जो वॉल्यूम ऑफ अर्थ होगा, जो कुएं से मिट्टी निकली है, यानी कि कुएं का जो वॉल्यूम होगा वो वलय के वॉल्यूम के इक्वल होगा, ठीक है ना। आपने क्या ध्यान रखना, ये कुएं से मिट्टी खोद के और कुएं के चारों तरफ ही एक बांध रूप में बनाया गया है, उससे इसका वॉल्यूम होगा, वलय का वॉल्यूम होगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, कुएं का वॉल्यूम और वलय का वॉल्यूम दोनों सेम होंगे, ठीक है। तो उससे हम बांध की ऊंचाई आसानी से निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पर देखिए, ये हमने ग्रीन कलर।
फिर हमने कैलकुलेट करना। देखिए सबसे पहले रेडियस ऑफ वेल, कुएं की त्रिज्या कितनी है, 3 मीटर डायमीटर है तो 3/2 मीटर होगी। और डेप्थ ऑफ वेल, कुएं की गहराई वो कितनी है, 14 मीटर। कितनी है, 14 मीटर। तो बच्चों हम पहले देखो वॉल्यूम ऑफ अर्थ ही निकाल लेते हैं। देखिए वॉल्यूम ऑफ अर्थ यानी कि मिट्टी का आयतन, पाई are square H. क्या फार्मूला लगाएंगे हम यहाँ, पाई are square H. अब यहाँ पे आर हमारा कितना है, 3/2, 22/7 into 3/2 into 3/2 and into 14। Calculate कर लेते हैं। ये 2 आ गया, 2 से इसको कट कर दिया और 2 से इसको कट किया, 11 आ गया। ये हमारे पास आ जाएगा 99 मीटर क्यूब। अब हमने जो ये सर्कल है इसका ध्यान रखना है, जो छोटा सर्कल है जिसका डायमीटर है वो छोटा आर है और ये बड़ा आर है। देखिए <clears throat> रेडियस ऑफ वेल तो हमें दिया हुआ है, इसको हम छोटा आर यहाँ पे शो कर सकते हैं। और हम वलय की चौड़ाई कितनी दी हुई है वो देखते हैं। देखिए ब्रेड्थ ऑफ रिंग 4 है, तो इसका कैपिटल अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं शो करता हूँ, ये कैपिटल आर है बाहर तक का, ठीक है। तो हम जो बाहरी जो त्रिज्या है वो कितनी हो जाएगी इसकी वो देखते हैं पहले। Radius of outer circle कितना हो जाएगा, 4 प्लस 1.5, ये 3/2 है, इसका 1.5 किया कितना हो जाएगा हमारे पास 5.5 मीटर, ठीक है। अब हमारे पास इसका क्षेत्रफल कितना आ जाएगा टोटल, ठीक है। पहले हम इसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। देखिए एरिया ऑफ रिंग यानी कि वलय का क्षेत्रफल, उसका फार्मूला हमने स्टार्टिंग में बताया था, पाई बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा आर स्क्वायर, वो आ जाएगा 22/7 इंटू बड़ा आर है हमारे पास 5.5 और छोटा आर है हमारे पास 1.5। इसको कैलकुलेट करने का देखो मैं आपको फॉर्मूले से कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। 22/7, एक बार हम इसको प्लस करके लिखेंगे, a square minus b square का formula a plus b into a minus b, 22/7 into 7 into 4, 7 से 7 कट गया और ये आ गया हमारे पास 88 मीटर स्क्वायर। और मुझे फाइंड आउट क्या करना, हाइट ऑफ एम्बैंकमेंट, बांध की ऊंचाई, वो कितनी आ जाएगी मेरे पास, जो मिट्टी का आयतन है volume of earth upon area of ring, that is 99/88। और उसको कैलकुलेट कीजिए, ये 9 ये 8, 11 से कट किया तो 9/8, इसको हम डेसिमल में करेंगे, 8 1 जा 8, 1, 8 1 जा 8, फिर बचा हमारे पास 2, 20, 8 2 जा 16, फिर बचा 4 और 8 5 जा 40, 1.125 मीटर। बच्चे इसको 1.125 नहीं बोलना, ये वो गलत होता है, 1.125 मीटर ये हमारे पास हाइट ऑफ एम्बैंकमेंट, ये हमारा आंसर आ गया बच्चों। ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है।